हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चैनल फन विद दीपक पर स्वागत है। दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी polymerase chain reaction के ऊपर। उस वीडियो को अपलोड करने के बाद उसमें कुछ क्वालिटी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम आ गई थी। आशा करता हूँ कि इस वीडियो में आपको ऐसी प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिलेगी। तो दोस्तों, उस वीडियो में जो मैं नोट्स प्रोवाइड किए थे एंड में, वो शायद आपको अच्छे से साफ़ नहीं मिल पाए हों। तो दोस्तों, इस वीडियो के एंड में मैं वो नोट्स फिर से प्रोवाइड कर दूँगा। दोस्तों, इस वीडियो में जो मैं बात करने वाला हूँ वो PCR reaction के Basic steps के बारे में बात करूँगा, उसकी Temperature profile के बारे में बात करूँगा। तो ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आगे भी हम आपको ऐसे ही इंटरेस्टेड और एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो दोस्तों, जो PCR के Basic steps हैं वो फर्स्ट है डीनेचुरेशन। दोस्तों, इस steps के दौरान क्या होता है दोस्तों, जो हमारा डबल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल्स होता है उसको हम हाई टेम्परेचर पर सब्जेक्टिव करते हैं तो वो हमारा सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये किसके जरिए होता है, डीनेचुरेशन का। जो हमारा डबल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल्स है उसका डीनेचुरेशन हो जाता है और वो सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल में कन्वर्ट हो जाता है। तो जनरली जो ये स्टेप है वो 94 डिग्री सेल्सियस पे हमारा कैरी आउट होता है। ठीक है दोस्तों, मैं और आपको अच्छे से नोट्स में दिखा के और अच्छे से समझा दूंगा। तो दोस्तों, दूसरा स्टेप है हमारा, वो होता है हमारा एनीलिंग। ठीक है दोस्तों, दोस्तों इस steps के दौरान क्या होता है दोस्तों, जो हमारे प्राइमर होते हैं फॉरवर्ड और बैकवर्ड, दोस्तों ये बैकवर्ड और फॉरवर्ड प्राइमर्स क्या होते हैं दोस्तों, जो हमारा डीएनए स्ट्रैंड है ये जो फाइव प्राइम टू थ्री प्राइम और ये three prime to five prime जो हमारे होते हैं डबल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल्स में, तो ये फॉरवर्ड प्राइमर जो है three prime to five prime की ओर मूव करता है, एक्सटेंड होता है, और बैकवर्ड जो है five prime to three prime पे होता है। तो ये हम अपने जो डीएनए मॉलिक्यूल्स में जो एग्जिस्टिंग साइट है वहाँ पे बाइंड अप हो जाते हैं एनीलिंग steps के दौरान। और इस जो ये स्टेप है वो जनरली लोअर टेम्परेचर 50 से 60 सेंटी डिग्री सेल्सियस पर जो है ये कैरी आउट होता है। तो दोस्तों, जो थर्ड हमारा steps है वो होता है हमारा एक्सटेंशन। तो दोस्तों, एक्सटेंशन स्टेप के दौरान क्या होता है, जो हमारा एंजाइम होता है टैक डीएनए पॉलीमरेज, ये एंजाइम क्या करता है दोस्तों, जो हमारे स्टैंड है डीएनए स्टैंड होता है उनके बीच में जो प्राइमर होते हैं, जैसे ये फॉरवर्ड है और ये बैकवर्ड प्राइमर है, तो इनके बीच में जो सेगमेंट फिल करने होते हैं वो इस टैक डीएनए पॉलीमरेज का फिल करना काम होता है। तो ये किसकी हेल्प से करता है दोस्तों, एक तो डीएनटीपीस और मैग्नीशियम आयंस की हेल्प से करता है। दोस्तों डीएनटीपीस क्या होती है हमारी, D A T Ps, D T T Ps, D C T Ps और डी जी टी पी। दोस्तों ये क्या होती है, deoxy adenosine triphosphate, deoxy thymine triphosphate, deoxy cytosine triphosphate, deoxy guanine triphosphate. ये दोस्तों जो सेगमेंट जो हमारे कम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड बनते हैं वो डी एन पीस की हेल्प से बनते हैं। सपोज हमारा कोई सेगमेंट है, यहाँ से ये कोई हमारा डीएनए मॉलिक्यूल्स है ए टी जी सी, ये इसके सेगमेंट है, तो इसका जो कम्प्लीमेंट्री न्यू स्ट्रैंड बनेगा ना, इसका कम्प्लीमेंट्री न्यू स्ट्रैंड बनेगा, वो उसकी कम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड बनाता है। जैसे एट से टी यानी adenosine thymine, thymine adenosine guanine cytosine, cytosine guanine, इस करके जो ये सेगमेंट फिल होते हैं उसका काम, तो इनको कौन फिल करता है, वो टैग डीएनए पॉलीमरेज इनको फिल कर रहता है। ये primer towards each other extend होते रहते हैं और हमारे डीएनटीपीज फिल कर देते हैं। तो ये मैग्नीशियम क्या रोल प्ले करता है, ये मैग्नीशियम आयंस इस टैग डीएनए पॉलीमरेज की एक्टिविटी को बूस्टअप कर देता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अब हम इसको फिगर के ज़रिए इसको समझ लेते हैं। दोस्तों सपोज़ ये हमारा कोई डबल स्टैंडर्ड डीएनए मॉलिक्यूल्स है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हमारा पहला स्टेप है डीनेचुरेशन, जो हमारा कैरी आउट होता है 94 डिग्री सेल्सियस पे। तो डीनेचुरेशन के दौरान ये double stranded DNA molecules, double strand DNA molecule हमारा सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल्स में कन्वर्ट हो जाता है, जैसा दोस्तों आप इस फिगर में देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट स्टेप होता है हमारा एनीलिंग, जो जनरली 50 से 60 डिग्री सेल्सियस पर कैरी आउट होता है लोअर टेम्परेचर। तो सॉरी दोस्तों, तो दोस्तों इस दौरान क्या होता है, एनीलिंग के दौरान इस स्टेप के ज़रिए जो हमारे प्राइमर हैं वो अपने एग्जिस्टिंग साइड पे बाइंड अप हो जाते हैं। ठीक है दोस्तों, सपोज़ ये हमारा five prime to three prime और three prime to five prime है, तो जो हमारा बैकवर्ड है वो अपने एग्जिस्टिंग साइड पे, यानी बैकवर्ड प्राइमर है वो three prime to five prime की ओर मूव करेगा। तो ये सपोज हमारा बैकवर्ड प्राइमर हो गया और ये हमारा अपनी कोई एग्जिस्टिंग साइड से जो है ये प्राइमर जो है बाइंड अप हो गया और ये three prime to five prime यानी फॉरवर्ड डायरेक्शन में एक्सटेंड हो रहा है। तो दोस्तों इनके बीच में जो सेगमेंट है, इनके बीच में जो सेगमेंट फिल होते हैं वो किसकी हेल्प से होते हैं, डीएनए, डीएनए पॉलीमरेज यानी टैग डीएनए पॉलीमरेज की हेल्प से फिल होते चले जाते हैं। यहाँ पे डीएनटीपीज ऐड होती चले जाती है और हमने कॉम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड न्यू स्ट्रैंड मिल जाता है। तो थर्ड स्टेप हमारा क्या होता है, एक्सटेंशन।
जो जनरली हमारा जो है सेवेंटी डिग्री सेल्सियस पे कैरी आउट होता है। दोस्तों मैंने पीछे जो है बताया नहीं है, ये एक्सटेंस एक्सटेंशन स्टेप है जो है सेवेंटी टू डिग्री सेल्सियस पर कैरी आउट होता है। ठीक है दोस्तों, तो इस दौरान क्या होता है, जो हमारा एंजाइम है वो दोस्तों डी एन टी पी इसको यहाँ पर फिल करता रहता है और हमारे जो प्राइमर हैं वो टुवर्ड्स ईच अदर एक्सटेंड होते रहते हैं और हमें ओरिजिनल डुप्लीकेट मिल जाता है, किसी भी डीएनए मॉलिक्यूल्स का कम्प्लीमेंट्री स्ट्रैंड बन जाता है, जो जो ओरिजिनल डीएनए मॉलिक्यूल्स होता है उसका ही डुप्लीकेट होता है। ठीक है दोस्तों, तो ये कैसे होता है देखिए दोस्तों। तो दोस्तों जैसे हमारे यहाँ पे फॉरवर्ड है और यहाँ से बैकवर्ड था, बैकवर्ड और फॉरवर्ड प्राइमर, तो ये जो है इस तरीके से आगे एक्सटेंड होते रहेंगे टुवर्ड्स ईच अदर, ये इस तरफ से। ठीक है दोस्तों, ये ऐसे जो है ये हमारे कॉम्प्लीमेंट्री। अब दोस्तों देख लो, ये भी डबल स्टैंडर्ड और ये भी डबल स्टैंडर्ड डीएनए मॉलिक्यूल्स बन गया। तो ऐसे ही हमारी फर्दर साइकिलिंग करते रहते हैं दोस्तों for multiple copies of DNA या फिर डिजायर्ड डीएनए मॉलिक्यूल्स के लिए। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों अब आप आगे देख सकते हैं temperature profile of PCR reaction. तो दोस्तों जैसे हमें पता है कि PCR के थ्री steps होते हैं, डीनेचुरेशन, एनीलिंग और एक्सटेंशन। तो दोस्तों जैसे हमें पता है कि डीनेचुरेशन सपोज ये हमारा 90 डिग्री सेल्सियस है, यहाँ पे टेम्परेचर इन डिग्री सेल्सियस है, तो हमारा जो 94 डिग्री सेल्सियस पर, तो हम सपोज कर लेते हैं ये 90 हो गया, इसके ऊपर यहाँ पे जो है हमारा 94 डिग्री सेल्सियस है, तो इस पॉइंट पर हमारा डीनेचुरेशन हो जाता है दोस्तों 94 डिग्री सेल्सियस पर। सपोज अब जो हम देखते हैं नेक्स्ट स्टेप हमारा एनीलिंग है। एनीलिंग जो है कैरी आउट होता है 50 से 60 टेम्परेचर के बीच में। ये क्यों होता है दोस्तों, क्योंकि ये डिपेंड करता है कि प्राइमर की लेंथ पे, जो हम प्राइमर यूज कर रहे करते हैं वो रिक्वायरमेंट्स होती है उसकी नीड्स के ऊपर कि हमें कैसी नीड्स है, तो उसके हिसाब से। तो जनरली जो प्राइमर है वो 10 से 18 न्यूक्लियोटाइड, 10 से 18 न्यूक्लियोटाइड लेंथ का हम यूज़ करते हैं, तो इसकी लेंथ पे डिपेंड करता है कि वो जो एनीलिंग टेम्परेचर है वो कितने बीच में बढ़ा है। तो मोस्टली हम जो है 55 के आसपास ले लेते हैं। तो दोस्तों जैसे कि हम जानते हैं 55 पे एनीलिंग टेम्परेचर यहाँ पे, तो यहाँ से देख सकते हैं हम दोस्तों, सपोज यहाँ मान लेते हैं ये हमारा एनीलिंग टेम्परेचर हो गया।
एनीलिंग स्टेप यानी 50 से 60। ठीक है दोस्तों। दोस्तों हमारा जो अब नेक्स्ट है वो एक्सटेंशन, वो जनरली जो है 72 डिग्री सेल्सियस, तो ये 70 है, इसके जस्ट 2 पॉइंट यहाँ से जो है यहाँ पे कैरी आउट, तो ये हमारा एक्सटेंशन, एक्सटेंशन टेम्परेचर जो 72 डिग्री सेल्सियस है। तो ये सिंपल है बहुत ही, इसका जो ये basic profile, temperature profile of PCR reaction है दोस्तों, बहुत ही सिंपल है कि ये यहाँ से डिनेचुरेशन, ये जो पॉइंट है डिनेचुरेशन को शो करता है 94 डिग्री सेल्सियस पे, ये एनीलिंग को शो कर रहा है 50 से 60 डिग्री पे, जो हमने जनरली जो है 55 डिग्री सेल्सियस ले लिया था, और ये एक्सटेंशन जो 72 डिग्री सेल्सियस पे कैरी आउट होता है। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों अब मैं आपको वो पिछले पिछले वीडियो में जो आपको नोट्स प्रोवाइड कराने वाला था वो, और इस Temperature profile के और इसकी जनरल मैकेनिज्म के नोट्स प्रोवाइड करा देता हूँ। आप वीडियो को पॉज करके जो है यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दोस्तों ये PCR reaction का फर्स्ट पेज है, आप यहाँ से वीडियो को पॉज करके जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दोस्तों ये हमारा सेकंड पेज है, आप जो पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। दोस्तों ये थर्ड पेज है। Thank you. अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना।